हेलो एंड वेलकम आज मैं जावा में रिवर्स नंबर को पिस्तर से डिस्प्ले कराते हैं वो दिखाने वाली है यू क्लास लेते हैं रिवर्स और इसमें उपेन एडिटर करते हैं और हम चाहते हैं कि यूसर इंपूट देने इसली इंपूट यावा .io . asterisk और इहां से बिचाजेते हैं पॉबिक इसली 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 वाट इसली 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 or new buffered reader which can learn new input reader system.in और इसले बाद एक और ब्रेकेट वाई यह हो गया फ्रेमिक अगेट system.out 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 इंटर a number अब इस number को हमको एक variable लेना है int in इसके अंदर integer dot pass int और इसके अंदर db. इसको भी हम एक लाइन में करें दियो दो लाइन को क्योंकि हम एक इस string variable अगर ले थे अब यह हो गया अब हम प्रोग्राम शुरू करते हैं यह तो input के लिए अब तो अब यहाँ पर हमको switches variable लेना तो मियाँ पर लेने तो हमी digit is equal to 0 और reverse is equal to 0 अब इसको इहाँ पर देते हैं digit digit in modulus 10 10 से भाग देर पर जो रिमेंडर वाट सिगा वो होगा digit और 당시 वो होगा n 10 plus 10 और अब अब यह निकालने के बाद देखते है फिर जाया N होगा N is equal to N by 10 पॉर्षेंट जो होगा हुँ तो अब यह लूप चलेगा अब यह लूप कितना देखते है इसके लिए फायल देखते है इसके लिए 10 0 0 से जब से बढ़ा है और इसके पाद 10 10 आंफ पर्हेंग साथ दीत सां प्ला रीवर्स का मतलब है जैसे एक दो तीन देंगे तो तीन दो एक इस तरह से यह दिस्ट ले किराएगा इससे परणी है कि हम ब्रोग्राम बनाए थे कि डिजिट के जितने भी नंबर के जितने भी डिजिट से उसको जोड़ना तो उसमें हम यही लॉजिक से से किये थे लेकिन उसमें डिजिट को उसे भी जोड़ देना था यहां पार डिजिट को उल्टा दिखना था रिफार्स काई और इसके बाद हम देखते हैं कहीं कोई ब्रैकेट ईसर तिप्ट ही डॉपर सिस्टेम वो यहां पर प्रिंट से पहले डॉट कॉपाइल हां कोई एरर नहीं है अब इसको रणक है त्यारे नंबर तीन्चार पांच तो यह है फोर स्यार्स कोई और ने थे अधरा ने था ढाद यू